हल्के को बदमाश बनाना है क्या? देख लिया था क्या आप स्टेज पे देखा था क्या आपने कौन पगड़ी पहना रहा था? हल्के के युवाओं की जिंदगी खराब नहीं करनी, यहाँ पे दहशत का माहौल पैदा नहीं करना। सुख शांति और समृद्धि और विकास हल्के में हो, ऐसा काम करना है। ऐसा ऐसे युवा की हमें जरूरत नहीं है जो ऐसा काम करे, ऐसे लोगों को साथ रखे। जिस दिन नॉमिनेशन था उस दिन आपने narnaund में उड़दंगबाजी नहीं देखी क्या? आपने वहाँ स्टेज पे कौन किसको क्या पगड़ी पहना रहा था, कितने बड़े बड़े बदमाश आए हुए थे, वो आपने नहीं देखी क्या? बहन कुमारी शैलजा जी को क्या क्या बोला गया वो आपने नहीं सुनी? हमारी सतरोल की तो भांजी है शैलजा, हमारी तो बहन है, उसके लिए क्या शब्द बोले गए? क्या ये शोभनीय है? ये बात शोभनीय नहीं है। ये बातें narnaund halka स्वीकार नहीं करेगा।
वही विधायक ये कहते हैं कि जो अपने दादा का नहीं हुआ वो हमारा क्या होगा। वो वो विधायक अब बीजेपी का दामन थाम चुके हैं।
हर कोई गांव मतलब narnaund हल्के का व्यक्ति कहता था इसके सरिया है, आज क्या इसका सरिया निकल गया? सरिया तो जो की तो है। जितने रोड बने थे बनने से पहले टूट जाते थे। रोड बनते टाइम रोड से भ्रष्टाचार की बदबू आती थी। जनता देख सबको रही है कौन क्या कारनामे कर रहा है, किस हिसाब से वोट मांग रहा है।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं अजय लोहान और आप देख रहे हैं Bindas Haryana. Bindas Haryana के खास कार्यक्रम खास शख्सियत में आज हमारे साथ खास मेहमान मौजूद हैं। जी हाँ, ये चेहरा देखिए, ये खास इसलिए है क्योंकि हरियाणा में बहुत सारे लोग चुनावी मैदान में उतरे हुए हैं, लेकिन अगर हम बात करें सबसे युवा चेहरे की तो हरियाणा के तमाम टिकटार्थियों में योगेश गौतम सबसे युवा टिकटार्थी हैं। योगेश जी, स्वागत आपका बिंदास।
नमस्कार जी, सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार।
योगेश जी, अगर हम बात करें युवाओं की तो आपके भाग्य में टिकट कैसे आ गई, क्योंकि बहुत सारे तमाम जो और भी नेता हैं वो आपकी पार्टी से टिकट की दावेदारी में थे।
देखो, संघर्ष और मेहनत जो युवा कर सकता है ना, वो कोई नहीं कर सकता। मैंने मेरे पिछले मेरी उनतीस साल उम्र हुई है, मैंने चौदह साल पार्टी को दे रखे हैं। स्टूडेंट लाइफ से लेकर कॉलेज और यूनिवर्सिटी लाइफ से लेकर और युवा तक की राजनीति मैंने जननायक जनता पार्टी और इनेलो से ही की है। तो युवा जो कर सकते हैं वो कोई नहीं कर सकता।
वहीं अगर हम बात करें आपकी बारी आने की, तो आपकी बारी कैसे आई, क्योंकि बहुत सारे और भी टिकटार्थी थे।
देखिए, मैं मैंने आपको जैसे बताया, मैंने बारह साल चौदह साल संगठन को दे रखे हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रखी है, कॉलेजों में स्टूडेंटों की आवाज़ उठा रखी है, युवाओं के लिए आवाज़ उठा रखी है, धरने प्रदर्शन कर रखे हैं। तो मेहनत करने वालों को ही टिकट मिलती है।
योगेश जी, मान लीजिए आपने मेहनत कर रखी है, आपको टिकट भी मिल गई, लेकिन आपके सामने कदावर नेता है। एक तरफ पूर्व वित्त मंत्री कैप्टन अभिमन्यु है और वहीं कांग्रेस की तरफ से भी एक जो कदावर नेता अपने आप को बता रहे हैं वो आपके सामने चुनाव मैदान में उतरे हुए हैं, और तीसरी इनेलो पार्टी की तरफ से उमेद लोहान चुनाव मैदान में।
देखिए, मेरी बात सुनिए, सबसे पहले बात कर लेते हैं कैप्टन अभिमन्यु जी की।
हर कोई गांव मतलब narnaund हलके का व्यक्ति कहता था इसके सरिया है, आज का इसका सरिया निकल गया। सरिया तो जो की तो है। जितने रोड बने थे बनने से पहले टूट जाते थे। रोड बनते टाइम रोड से भ्रष्टाचार की बदबू आती थी कि इस रोड में भ्रष्टाचार है। कोई बिल्डिंग चेक कर लो, इनके भतीजे पर आरोप लगे भ्रष्टाचार के, कमीशन खोरी के आरोप लगे। अब आप आ जाओ जिस कांग्रेस नेता की आप बात कर रहे हो, जिसने जो अपने आप को युवा बता रहा है, हल्के को बदमाश बनाना है क्या? देख लिया था क्या आप स्टेज पे देखा था क्या आपने कौन पगड़ी पहना रहा था?
कौन कौन पहना?
हल्के के युवाओं की जिंदगी खराब नहीं करनी, यहाँ पे दहशत का माहौल पैदा नहीं करना, सुख शांति और समृद्धि और विकास हल्के में हो, ऐसा काम करना है। ऐसा ऐसे युवा की हमें जरूरत नहीं है जो ऐसा काम करे, ऐसे लोगों को साथ रखे।
योगेश जी, अगर आपकी राजनीति अभी शुरू भी नहीं है और उससे पहले ही आप आरोप इतने बड़े लगा रहे हैं।
एक बात बताओ, ये आरोप नहीं है, ये तो आंखें देखी है, आपने भी देखी होगी। आरोप नहीं लगा रहा मैं, ये तो आंखें देखी है, आरोप कहाँ है? आप किसी narnaund हलके के किसी व्यक्ति से पूछ लीजिए, जो बातें मैंने कही है, कोई भी अगर मना कर दे उस बात को तो मैं झूठा। आरोप नहीं है जी, ये सच्चाई है।
नहीं, सच्चाई है, वो तो आ, जनता के बीच में जाके वोट मांग रहे हैं, लोगों का भारी जन समर्थन उनको मिल रहा है।
ऐसा है, वोट मांगने का तो सबको अधिकार है, लेकिन जनता देख सबको रही है कौन क्या कारनामे कर रहा है, किस हिसाब से वोट मांग रहा है।
नहीं, क्या क्या कमी लगी
कमी ये देखो ना आप, प्रचार प्रसार देखो, उड़दंगबाजी देखो आप। जिस दिन नॉमिनेशन था उस दिन आपने narnaund में उड़दंगबाजी नहीं देखी क्या? आपने आपके कैमरे ने कवर नहीं किया क्या? आपने वहाँ स्टेज पे कौन किसको क्या पगड़ी पहना रहा था, कितने बड़े बड़े बदमाश आए हुए थे, वो आपने नहीं देखी क्या? बहन कुमारी शैलजा जी को क्या क्या बोला गया वो आपने नहीं सुनी? देखो आप, एक समाज की, एक हमारी सतरोल की तो भांजी है शैलजा, हमारी तो बहन है, उसके लिए क्या शब्द बोले गए? क्या ये शोभनीय है? ये बात शोभनीय नहीं है। ये बातें narnaund हल्का स्वीकार नहीं करेगा।
लगता है योगेश गौतम अभी से पहले राजनीति की ए बी सी डी सीखने लगे हैं, इस प्रकार के आरोप प्रत्यारोप लगा रहे हैं।
देखिए, ए बी सी डी वाली बात नहीं है, ये सच्चाई बात है। मैं आपको सच्चाई बात से अवगत करा रहा हूँ। मैं विधायक बनूँ या ना बनूँ वो एक अलग बात है, लेकिन मेरे मुख पे सच्चाई हमेशा रहेगी, सच्चाई को कभी नहीं छोड़ूंगा।
लेकिन योगेश जी, आप कह रहे हैं कि आ, मैं जनता के बीच में जा रहा हूं, तमाम नेताओं में आप कमियां निकाल रहे हैं, आपकी पार्टी का अभी तो जनाधार नहीं है।
क्यों जनाधार नहीं है? पहले वाला विधायक हमारा, दस विधायक हमारे इसी हलके में आज से पाँच साल पहला साढ़े बहत्तर हजार वोट थे हमारे।
बताओ किसी विधायक के आज तक साढ़े बहत्तर हजार वोट आए हो तो हमारी पार्टी के विधायक के आए, वो अलग बात है, वो हमारे साथ नहीं रहे, वो अलग बात है। बताओ किसी भी विधायक के, और आगे आ जाएं तो मेरे को फिर बताना आप, हमारी पार्टी के आएंगे, हमारे ही आएंगे और किसी के नहीं आएंगे।
वही विधायक ये कहते हैं कि जो अपने दादा का नहीं हुआ वो हमारा क्या होगा। वो वो विधायक अब बीजेपी का दामन थाम चुके हैं।
वो देखो उनका निजी मामला है, मैं वो पार्टी शीर्ष नेतृत्व की और उनकी बातें हैं, जो कुछ बातें हुई, इन बातों पे मैं कुछ नहीं कहना चाहता।
लेकिन आपकी पार्टी के ही विधायक थे तो उन्होंने विकास क्यों नहीं करवाया? तमाम जो भ्रष्टाचार के आरोप थे उसको लेके उन्होंने मुद्दे क्यों नहीं उठाए? आपकी पार्टी के ऊपर आरोप लगते।
हमारी पार्टी के ऊपर आरोप नहीं लगते। विधायक ने अपने डिप्टी सी एम साहब को कभी काम बोले ही नहीं। आज नारनौंद के अंदर जो काम हो रहे हैं, जो रोड बनने लग रहा है, जो शहर के अंदर के रोड बने हैं, बीस लाख रुपए का tender Dushyant ji B W P W D के मिनिस्टर थे तब टेंडर हुआ, ये वो काम चले हुए। ये भी गौतम साहब ने तो वहाँ नहीं भेजे, ये भी उन्होंने ही करवाए हैं।
योगेश जी, आप बड़ी बात बोल रहे हैं कि रामकुमार गौतम ने कभी पूर्व उप मुख्यमंत्री को काम ही नहीं बोले, dushyant chautala को narnaund halka के विकास के लिए कभी बोला ही नहीं।
नहीं बोला जी, कभी नहीं बोला।
सोच लीजिए, बड़ा बड़ा बयान दे रहे हैं आप।
हाँ हाँ हाँ, नहीं बोला कभी भी।
राजनीति शुरू होने से पहले ही कभी आपकी राजनीति खत्म ना हो जाए।
नहीं, मेरी बात सुनो, आप गौतम साहब से पूछ लो, ये तो इसमें राजनीति खत्म होने वाली क्या बात, वो गए ही नहीं कभी, वो तो शुरू में ही होगी उनकी जो बातें होनी थी।
वहीं अगर हम बात करें मुद्दों की तो आप किस मुद्दे को लेके जनता के बीच में जा रहे हैं? तमाम नेता बड़े बड़े दावे कर रहे हैं, तो आपकी तरफ से क्या नारा दिया जा रहा है?
देखो मैं एक बात बताता हूँ, मैं एक युवा हूँ, जितने भी प्रत्याशी हैं उनमें सबसे युवा हूँ। कहने से तो युवा होता नहीं, युवा तो उम्र से होता है, वो आप भी देख लो। उनतीस साल मेरी उम्र है। मैं सबसे पहले मेरी युवाओं के लिए प्राथमिकता है, छात्रों के लिए प्राथमिकता है। मैं छात्र राजनीति से आया हूँ। एक बात बताओ मेरे को, मेरी सोच है हर गांव के अंदर डिजिटल लाइब्रेरी बने, स्किल सेंटर बने, जिससे युवा किसी के ऊपर डिपेंड ना रहे, किसी नेता के ऊपर डिपेंड ना रहे, किसी की जीव जरूरी ना करनी पड़े उनको। लाइब्रेरी में अपनी स्टडी करें, स्किल सेंटर में अपने रोजगार के साधन ढूंढे। मैं ऐसी ऐसी योजनाएं हल्के में लेके आना चाहता हूँ।
लोग बोल रहे हैं कि अब की बार आपकी पार्टी का एक भी विधायक विधानसभा में नहीं पहुंचेगा।
ऐसा है जी, ये विरोधियों का प्रचार है, लोग तो हमारे साथ हैं। विरोधी पार्टी अपनी अपोजिशन पार्टी का प्रचार करने के लिए कुछ ना कुछ कहते ही है। हमारी तो पिछले अठारह महीने बीस महीने की पार्टी थी, दस विधायक लेके आए थे, आपके सामने ही लेके आए थे। narnaund हल्के से भी विधायक जननायक जनता पार्टी का लेके आए थे और इतने बड़े बहुमत से लेके आए थे, इतनी बड़ी जीत अपनी हुई नहीं थी किसी की।
तो अब की बार क्या उम्मीद लगाए हुए है? क्या क्या बात बन सकती है? किसी तरह से साठ गांठ से या किसी भी माध्यम से आपको क्या लगता है आप चुनावी दौड़ में आ सकते हैं?
बिल्कुल चुनावी दौड़ में हूँ मैं, जननायक जनता पार्टी का उम्मीद हूँ, उम्मीदवार हूँ। और जो मजबूत कार्यकर्ता हैं वो मेरे साथ हैं, narnaund हलके के लोग मेरे साथ हैं और आठ तारीख को आपका मुंह मीठा करवाया जाएगा
बड़ी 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 बात बोल रहे हैं आप। आठ तारीख को मुंह मीठा करवाया जाएगा, लेकिन किसकी जीत की खुशी में मीठा मुंह करवाया जाएगा?
जननायक जनता पार्टी की जीत में।
जननायक जनता पार्टी।
हाँ जी
वहीं आपको क्या लगता है जो गठबंधन हुआ है जननायक जनता पार्टी का, उसका कितना फायदा मिल रहा है रावण के साथ जो आप कंधे से कंधा मिला के चल रहे
बिल्कुल, किसान और मजदूर साथ खड़े हो गए, अब किसी बात की चिंता नहीं है।
हैं? किसान ही तो आपकी सरकार के विरोध में, आपकी पार्टी के विरोध में है।
नहीं, किसान हमारे विरोध में कहा है, ये तो सारा विरोधियों का चलाया हुआ चाल था। किसान हमारे विरोध में नहीं है। मैं हूँ, मैं narnaund से हूँ, किसी से पूछ लो, क्या मैं बॉर्डर पे नहीं गया? क्या मैंने जो भाई बात चंदा होता वो नहीं दिया? क्या प्रति एकड़ जब मेरे चंदे की बात आई वो मैंने नहीं दी? पूछ लो किसी भी किसान यूनियन से पूछ लो, क्या मैं किसी धरना प्रदर्शन में नहीं गया? मैं खुद शामिल हुआ हूँ। किसान हमारे विरोध में नहीं है, ये तो विरोधियों का किया हुआ प्रचार है।
इसका इसका मतलब जननायक जनता पार्टी अंदर खाते किसानों के साथ ही।
बिल्कुल थी साथ, बिल्कुल साथ थी। किसान जननायक जनता पार्टी का एक एक वर्कर बॉर्डर पे गया है।
अब आपको चुनाव के दौर में किसान याद आ गए, लेकिन आपकी पार्टी के बड़े बड़े नेता कहते हैं कि ये किसान नहीं है, ये आतंकवादी हैं, खालिस्तानी हैं। कभी कहते हैं कि कानून जो बन गए वो वापस नहीं लिए जा सकते। तरह तरह की बयानबाजी आपकी पार्टी के बड़े नेताओं के द्वारा की गई।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं था, वो कुछ एडिटिंग करके वीडियो चलाई गई थी, लेकिन हमारी पार्टी के नेताओं से ऐसा कुछ नहीं था।
अब जनता से क्या उम्मीद करते हैं आप, किस प्रकार का जन समर्थन आपको मिल रहा है अभी तक?
देखिए, मैं गांव टू गांव जा रहा हूं, डोर टू डोर कर रहा हूं और हर समाज से, छत्तीस बिरादरी से वोटों की अपील कर रहा हूं। जनता का भरपूर समर्थन मेरे को मिल रहा है और युवाओं का साथ मेरे को मिल रहा है।
युवाओं का साथ। तो चुनावी दौड़ में हैं आप,
दौड़ में नहीं, मैं सबसे आगे हूं, इनसे युवा हूं, मैं सबसे आगे हूं। भगा के देख लो, गुड़ा के देख लो, किसी चीज में ले आओ,
लेकिन जीत में
जीत में सबसे आगे हूं। पहले भी हम थे, आगे भी हम हैं और अभी भी हम हैं।
अभी भी हम।
हाँ जी।
देखिए, ये थे जननायक जनता पार्टी के युवा उम्मीदवार योगेश गौतम, जिनका साफ तौर से कहना है कि भले ही तमाम पार्टियों के नेता कुछ भी दावा करते रहे, लेकिन इनकी तरफ से ये ऐलान कर दिया गया है कि मैं किसी भी क्षेत्र में किसी भी दौड़ में पीछे नहीं हूं और हर हाल में narnaund vidhansabha क्षेत्र से जननायक जनता पार्टी का उम्मीदवार जीत हासिल करेगा। हालांकि जीत किसके भाग्य में जाएगी, किसके सिर पर चौधर का ताज सजेगा, ये तो आने वाला समय बताएगा। बहरहाल एक बात होता है कि हरियाणा में सबसे युवा चेहरा होने की वजह से योगेश गौतम लगातार युवाओं की पहली पसंद, युवाओं के लिए चर्चा का विषय बने हुए हैं। हो भी क्यों ना, क्योंकि जब किसी भी पार्टी में युवा चेहरे को टिकट मिलती है, उसको चुनावी मैदान में उतारा जाता है, तो निश्चित रूप से उसकी राजनीति की ये शुरुआत होती है। हालांकि किसको जीत मिलेगी, किसके सिर पर ताज सजेगा, ये तो चुनाव परिणाम के बाद ही पता चलेगा। वीडियो जर्नलिस्ट अमित वासिस के साथ अजय लोहान, Bindas Haryana.